Jammu और कश्मीर में श्रीनगर से बाईस किलोमीटर दूर पंपोर के केसर के बाग हर साल सौ करोड़ का कारोबार करते हैं। आइए इसके पीछे की वजह को समझने की कोशिश करते हैं। इस मौसम में पंपोर के बगीचे केसर के फूलों से गुलजार दिख रहे हैं। लोग साल के इस समय का बेसब्री से इंतजार करते हैं ताकि इन खूबसूरत केसर के फूलों को वो देख सकें। कश्मीर का केसर दुनिया में सबसे अच्छा, सबसे महंगा और सबसे ज़्यादा डिमांड वाला है। इसकी उच्च गुणवत्ता और अच्छे रंग के कारण ये दुनिया में पहले नंबर पर है। शादियों और पूजा में इस्तेमाल होने के अलावा केसर का इस्तेमाल देश के अन्य हिस्सों में दवा बनाने के लिए भी किया जाता है। महंगा होने के बावजूद केसर हमेशा अपने एंटीऑक्सीडेंट गुणों के लिए उच्च मांग में रहा है। चूँकि क्रॉकस के फूलों को केसर में बदलना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए इसकी अधिक मांग के कारण इसे ऊंचे दाम पर बेचा जाता है। एक किलो केसर के उत्पादन में करीब एक लाख साठ हजार फूल लगते हैं और दस ग्राम केसर की औसत कीमत करीब ढाई हजार रुपये तक होती है। इस वजह से कश्मीर का ये केसर का बाग हर साल अच्छी खासी कमाई करता है। सारी समस्याओं को एक तरफ रखते हुए इस समय प्रकृति के इस नज़ारे का आनंद सभी लेते हैं और वो ऐसा करे भी क्यों ना, क्योंकि अगर इस बार ये मौका हाथ से चला गया तो इसके लिए अगले साल का इंतजार करना होगा।